A very good evening to all of you. My name is Anoop Upadhyay. आज हम सभी लोग एक नए एक्ट को डील कर रहे हैं जो कि है the court fee act 1870। सो आप सभी का एक बार हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है साथियों। बिल्कुल इस एक्ट को करके चले जाइए, आज एक डेढ़ घंटे में आपका ये एक्ट कंप्लीट कर दूंगा और लगभग तीन चार क्वेश्चन आपको एज इट इज मिल जाएंगे एग्जाम में, राइट। सो आप सभी आई होप प्रिपेयर कर लिए होंगे एकदम, मतलब क्लास एग्जाम का टाइम है तो क्लास को ऐसे अटेंड करिएगा कि चार क्वेश्चंस में बस यहां से देख के जाने हैं जो हमें एज इट इज मिल जाए। एकदम हेक्टिक होके मत बैठिएगा, कूल होके बैठिएगा। पूरे एक्ट को मैं एकदम शॉर्ट में कवर कराऊंगा और इन डेप्थ भी बताता चलूंगा। चलिए तो एक बार सभी लोग बता दें, क्या मैं सभी को प्रॉपर ऑडिबल एंड विजिबल हूं क्या? अगर हूं तो क्लास को स्टार्टिंग करते हैं मेरे साथ सभी लोग एक बार जय हिंद एंड जय भारत। चलिए क्लास को स्टार्ट करता हूं साथियों। पहला पहला जो टॉपिक है इस इस इसका <clears throat> ओके सो सबसे पहले मैं बता देता हूं कोर्ट फी एक्ट आज आपका चलने वाला है आठ बज के पंद्रह पी एम पर, राइट? आठ बज के पंद्रह पी एम पर कोर्ट फी एक्ट होने वाला है। फिर उसके बाद एनआई एक्ट का स्पेशल क्लास में ग्यारह बजे आपका क्या होगा, एक एमसीक्यू सेशन होगा। लेकिन देरी ज्यादा हो गई साथियों, तो इस एमसीक्यू को मॉर्निंग में भी कर सकता हूं। देखते हैं ये क्लास कब तक चलती है, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको, स्टार्ट करते हैं इसको। हमारे एक्ट का नाम क्या है, the court fee act 1870। हाँ जी, सभी को प्रणाम, सभी को नमस्ते। चलिए फोकस करते हैं अपनी इस एक्ट की तरफ और फटाफट डील करते हैं, राइट। तो सबसे पहले इस एक्ट का नाम क्या है, the court fee act 1870। Yes और no? Court fee act 1870। Please wait. Yes, अब कोर्ट फी एक्ट 1870 के अंदर साथियों हम बात करेंगे। देखो पूरा मैं जब भी कोई देखो जब भी मैं कभी एक्ट आपको लेके आया हूं साथियों तो हमेशा मेरा ये कोशिश रहता है इन डेप्थ पढ़ाता हूं मैं उसको। तो आज भी मैं इसको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से लेते हुए एंड तक लेके चलूंगा। तो ध्यान से देखिए कोर्ट फी एक्ट कब से आया, कब से इसकी जरूरत पड़ी। तो सबसे पहले क्या था, सबसे पहले ब्रिटिश रूल था साथियों। क्या था, एक ब्रिटिश रूल था। यस और नो? बिल्कुल। अरे ब्रिटिश रूल था, ब्रिटिश रूल के पहले का भारत और ब्रिटिश रूल के बाद का भारत। अगर बात करें जब हमारे यहां अंग्रेज आए थे उसके पहले क्या कोई कोर्ट फीस लगता था क्या? तो आंसर आएगा नो। क्या आंसर आएगा? No. No fees payable on administration of justice. जब न्याय की बात आती थी साथियों तो कभी भी कोई कोर्ट फी नहीं लगता था, हंड्रेड परसेंट। लेकिन जब अंग्रेज आए तब उन्होंने कहा no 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 no, this is not good, अगर आप मेहनत करें उसके पैसे ले। आगे चलिए, पहले मैं बिफोर को समझा रहा हूं। तो पहले कोई फीस नहीं लगती थी, administration of justice totally free था। आफ्टर ब्रिटिश रूल, अब इसके बाद समझा रहा हूं, आफ्टर ब्रिटिश रूल क्या हुआ साथियों, ध्यान से देखिएगा, the first law on court fee was enacted. Court fees पर पहला कानून बना जिसका नाम था मद्रास रेगुलेशन थर्ड ऑफ 1782। समझे बात को कि नहीं समझे? अंग्रेजों के आने से पहले भारत में न्याय के लिए कोई ऐसी फीस चार्ज नहीं की जाती थी, लेकिन जब न्याय की बारी आई और अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने कहा नहीं, अब इसके लिए फीस चार्ज की जाएगी। तो आपको पता ही है, वही बॉम्बे, मद्रास और, अ, जो मामले थे वहां पर एक्ट बनते थे कैलकाटा वगैरह में। तो सबसे पहला जो, अ, लॉ बना कोर्ट फीस पर वह मद्रास रेगुलेशन थर्ड था 1782 का। यस और नो? 1782 का। फिर उसके बाद दूसरा, ये तो पहला था, इसके बाद दूसरा पॉइंट बना एक और, बंगाल रेगुलेशन ऑफ 1795 का। देन इसके बाद वापस से बॉम्बे रेगुलेशन 1802 बना साथियों। यस और नो? बिल्कुल, Bombay regulation 1802। Then after that ये तीन कानून बन गए अलग-अलग। तो बोले यार ये क्या चल रहा है मचमच, इन तीनों को एक क्यों नहीं कर देते हैं? So above all the three regulations are consolidated into a single act. ठीक है, तो पहले तीन अलग-अलग कानून थे, अब तीनों अलग-अलग कानून को एक सिंगल एक्ट में क्या कर दिया गया, एक सिंगल एक्ट में साथियों कंसोलिडेट कर दिया गया। गेटिंग माय पॉइंट, यस और नो? तो अब सिंगल एक्ट जो बना उसका नाम क्या था? एक्ट नंबर गिन लीजिएगा 36 ऑफ 1860। क्या कह रहा हूं? एक्ट नंबर 36 ऑफ 1860। अब आगे की बात ध्यान से सुनते रहिएगा। एक्ट नंबर 36 बना, इसे हम क्या कह सकते हैं? कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड एक्ट। ये क्यों बना? To consolidate and amend the law relating to stamp duties. तो कुल मिला के स्टाम्प ड्यूटी से संबंधित ये कानून जितने भी थे उन सभी अलग-अलग कानून को एक करके एक सिंगल एक्ट का नाम बनाया गया। एक्ट नंबर क्या बोला गया? 36 ऑफ 1860। यस और नो? सभी को आई होप यहां तक तो क्लियर हो गया। और जब इनको कंसोलिडेट कर दिया गया तो प्रेजेंट में 1870 में वर्तमान में एक नया एक्ट बना जिसका नाम बोला गया the court fee act 1870 came into existence. न्यायालय शुल्क अधिनियम 1870 अस्तित्व में आया। बोलिए सभी को, हम अभी अस्तित्व में आए हैं, हम अब अस्तित्व में आ गए हैं। चले कहां थे साथियों? चले थे हम, अ, 1782 से और पहुंचे कहां हैं? 1870 तक। क्लियर हो गया सभी को? एक बार सभी लोग बता दें, थम्स अप कर दिया करें कि हाँ सर कंफर्म, हाँ, एकदम परफेक्ट होता जा रहा है, तब तो मुझे समझ में आएगा कि आप लोग को हाँ 1870 तक बात समझ में आ गई। अंग्रेजों के जमाने से चले थे, जमाने से नहीं, अंग्रेजों के जमाने से पहले बिफोर से चले थे और आए कहां तक है? 1870 तक आए हैं। अब आगे की बात ध्यान से सुनिए। अब क्या हुआ? The court fee act 1870 ये कंटिन्यूड रहा to be in force after the constitution of India came into force on 26 January 1950 by virtue of article 372। इसका मतलब क्या रहा? हाँ, हाँ, अभी सब कुछ विजय जी बात करेंगे हम, बिल्कुल। The court fee act 1870 को कंटिन्यू रखा गया, क्यों? 1950 में क्या आया साथियों? 1950 में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आया। इसके आने के बावजूद जो 1870 का कानून था वो अभी भी इसके बाद कंटिन्यू रहा, और ये कंटिन्यू आर्टिकल 372 की वजह से रहा। 372 क्या कहता है आपको बताएंगे अभी। आर्टिकल 372 क्या कहता है, पहले इस लाइन को पढ़िएगा। Continuance in force of existing laws and their adaptation, मतलब ऐसे कानून जो संविधान के बनने के पहले थे, आर्टिकल 372 क्या कहता है, ऐसे कानून जो संविधान बनने के पहले के थे और वो एकदम वैलिड थे, वो आज भी प्रवर्तित रहेंगे। This is called, this is called, uh, existing laws. हम जानते हैं कि जितने भी एग्जिस्टिंग लॉज हैं अगर वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में नहीं है तो आज भी 372 का यूज करते हुए वे विद्यमान है। तो हमारा 1870 वाला कानून भी आज लागू है। आगे की बात, यहां पर मैं एक और बात कहना चाहता हूं। अब जैसे ये, जैसे ये एक्ट आया वर्तमान में कोर्ट फी एक्ट, तो हमारे यहां पर एक सिस्टम इवॉल्व हुआ for the payment of fees for the adjudication of cases. तो कोर्ट में जितने केसेस जाते हैं उसको एडजुडिकेट करने के लिए एक नया सिस्टम लागू हो गया। लेकिन यहां तक को पढ़ने के बाद साथियों कुछ मैं इन जनरल बातें बताना चाहता हूं। उन जनरल बातें क्या है कि स्टाम्प, स्टाम्प क्या होता है, कोर्ट फी क्यों लागू हुआ। देखिए सिंपल सी बात है, मल्टीप्लिसिटी ऑफ सूट्स नहीं हो, न्यायालय में जो कर्मचारी काम करते हैं उनको पेमेंट सही टाइम पर पहुंचे। दूसरी बात, तीसरी बात और भी ये भी है कि भाई अगर कोई वर्किंग चल रही है, जस्टिस चल रही है, तो वहां पर अगर फीस नहीं होगा तो लोग अननेसेसरी सूट फाइल करेंगे। लेकिन अगर उनको पता चलेगा हाँ यहां पर जाना है, मेरा अगर मेरे को न्याय चाहिए तो मुझे यहां पर पैसा जमा कराना पड़ेगा, और अगर गड़बड़ हुआ तो पैसा नहीं मिलेगा। तो इससे क्या होगा, जो जिसको एक्चुअल में न्याय चाहिए वो उसको न्याय मिल सकता है इस court fees act के माध्यम से। और इस court fees act में आपको बता देना चाहता हूं, कभी भी जो फीस फीस वसूली जाती है वो कैश में या अकाउंट के माध्यम से नहीं ली जाती है, ये स्टाम्प के माध्यम से ली जाती है कि 5 रुपए का स्टाम्प है उसको चलो चिपका दो, आगे बढ़ो। गेटिंग my point? तो इस तरह से काम होता था। अब आगे मैं इन सब चीजों को डिस्कस करूंगा कि मीनिंग क्या होती है, क्या होते हैं, बट इनको अभी हिस्टोरिकली पढ़ रहे हैं। चलो अब क्या हुआ साथियों, हमारा 1870 वाला कानून बन गया, बधाई हो, 1950 के बाद भी। लेकिन 1920 में कानून आया था, द डिवोल्यूशन एक्ट 1920। क्या बोल रहा हूं? द डिवोल्यूशन एक्ट 1920 आया था। अब इसका मतलब क्या हुआ डिवोल्यूशन एक्ट 1920 का?
एक्चुअली क्या हुआ साथियों, एक मामला हमारे सामने आया कि जो ये एक्ट है, कौन सा वाला, ये जो Court Fees Act है, ये स्टेट वाइज है या सेंट्रल वाइज, सेंट्रल लॉ है। मतलब तब मामला ये बना कि काम करते हैं, इस, इस कानून को जो बनाया गया है ये है तो सेंट्रल लॉ, बट इसको स्टेट, हर राज्य अपनी आवश्यकता अनुसार एडॉप्ट कर सकता है कुछ चेंजेस करके। तो साथियों यहां पर एक बात और आई, सेंट्रल लॉ को कोई राज्य अपने हिसाब से कैसे अडॉप्ट करेगा? अगर आप देखेंगे ना, अपने हर राज्य के हिसाब से अलग अलग Court Fees Act है, लेकिन कुछ कुछ आ, कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जिन्होंने 1870 वाला original as it is apply कर रखा है। हम इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे, लेकिन हमारी बारी आई है, एक एक्ट आया the devolution act 1920। It empowered the provinces to amend to amend the court fee act. अब इस एक्ट का यूज करते हुए, डिवोल्यूशन एक्ट 1920 का यूज करते हुए हर राज्य अपने यहां पर अपने आवश्यकता अनुसार क्या कर सकता है, इस Court Fees Act को अडॉप्ट कर सकता है कुछ स्टेट वाइज अमेंडमेंट करके। इसलिए आप फ्यूचर में कहीं पर भी पढ़ेंगे, कहीं पर भी पढ़ेंगे साथियों, तो आपको यह देखने को मिलेगा कि कई राज्यों में अपना, जैसे मैं आप सभी को बताऊंगा, अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र का अपना एक एक्ट है, अगर गुजरात की बात करें तो उसना, उसका अपना स्टाम्प ये Court Fees Act है, लेकिन छत्तीसगढ़ का अपना नहीं है, छत्तीसगढ़ सेंट्रल वाले को ही अप्लाई करता है। अब देखिए, many states have even repealed this central act. कई राज्यों ने इस सेंट्रल एक्ट को क्या कर दिया गया, रिपील्ड कर दिया गया है, and in their states and enacted a new act for court fees act, और उन्होंने अपना एक नया Court Fees Act लागू किया है। अब आगे देखिए, states which have repealed the court fees act, ऐसे कौन कौन से राज्य हैं जिन्होंने central law court fees act को ही निरसित कर दिया, खत्म कर दिया, और उन्होंने क्या किया, and enacted their own court fees act, मतलब उनका अपना लोकल Court Fees Act उन्होंने अडॉप्ट किया। तो आप सभी को मैं बताना चाहूंगा, महाराष्ट्र जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर देख लीजिएगा, ये जो पढ़ा रहा हूं सिर्फ छत्तीसगढ़ के लिए नहीं है, होल ऑफ इंडिया के स्टूडेंट्स के लिए यूजफुल रहेगा। महाराष्ट्र जो एक्ट है, महाराष्ट्र के अंदर Bombay court fees act, Maharashtra के अंदर कौन सा लगा, बॉम्बे Court Fees Act 1959 चलता है। गुजरात की बात करें तो Bombay court fees act same as it is Gujarat ने भी अपना अडॉप्ट कर रखा है। राजस्थान की बात करें, अगर राजस्थान वाले Court Fees Act पढ़ेंगे तो उनका Rajasthan court fees and suits valuation act 1961 है। थोड़ा सा ये अलाइनमेंट बिगड़ गया इस साथ में, ठीक है। और चौथी बात, पांचवी छठी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, इनका अपना Court Fees Act है, ये सेंट्रल वाला अप्लाई नहीं करते हैं। फिर कर्नाटका हो गया, हिमाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल, केरला, पौंडीचेरी, इनका अपना है। लेकिन इन सब में हमें छत्तीसगढ़ का ध्यान रखना है दोस्तों, जैसे झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया और उत्तरांचल हो गए। इनका मामला क्या था, जो झारखंड था साथियों, these states were formally part of state of Bihar. Jharkhand Bihar का पार्ट था, छत्तीसगढ़ आपका जो एमपी का पार्ट था, उत्तरांचल आपका यूपी का पार्ट था। यस और नो? बिल्कुल। ये तीनों जगह तीन राज्यों के पार्ट थे, बट इनको बाद में ब्रेक करके अलग बनाया गया। The Court Fees Act 1870 as applicable in these states before the reorganization of the states in the year 2000 is still continued to be in force. अब ये क्या कह रहा है कि इन राज्यों में एक दो तीन यहां पर रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट हुआ था जो 2000 में हर राज्यों का गठन किया गया, तब वहां पर जो एक्ट लागू था सेंट्रल लॉ, आज भी इन राज्यों में central law as it is लागू है। तो अगर क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए कि कोई पूछ ले इंटरव्यू वगैरह में कि छत्तीसगढ़ में क्या अपना खुद का लोकल कोर्ट फी एक्ट है? नो, छत्तीसगढ़ में सेंट्रल लॉ को ही एज इट इज अप्लाई किया गया है, कुछ छोटे मोटे चेंजेस करके। अब आगे की बात, एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन जो कोर्ट फी एक्ट होता है वह स्टेट सब्जेक्ट होता है और कोर्ट फीस हमें अगर मिलेगा तो हमारी रेवेन्यू बढ़ती है, इसलिए द ऑब्जेक्ट क्या है कोर्ट फी लाने का, to protect the revenue of the state, मतलब राज्य के राजस्व की रक्षा करना इसका उद्देश्य है। अब चलिए कोर्ट फी एक्ट के स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं साथियों। जो न्यायालय फीस अधिनियम 1870 है, इसका क्या क्या है देखिए, इसके अगर एक्ट नंबर की बात करें तो एक्ट नंबर क्या है, सात है। मतलब 1870 में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा कानून के बाद सातवां कानून कोर्ट फी एक्ट बना। टोटल चैप्टर 36 है, माफ कीजिएगा 6 है, और 6 मतलब ये वाला 6 36, टोटल धाराएं, टोटल सेक्शंस 36 हैं। तो कुल धाराएं 36 है, कुल चैप्टर्स 6 है और कुल शेड्यूल की बात करें तो तीन अनुसूचियां आपके यहां दी गई हैं। और फिर इसके आगे ध्यान रखिएगा मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि जो ये फीस है साथियों, माफ कीजिएगा, जो ये शेड्यूल है, सर आप टीपीए कब कराएंगे वाईटी पर? बहुत जल्द एक तारीख से टीपीए पे लग जाऊंगा, एक तारीख से डेली बेस पर एक दिन छोड़ के मैं लेके आता रहूंगा लेक्चर, ठीक है, डन। अब सुनिए मैं क्या कहना चाहता हूं, ये तीन शेड्यूल कौन से हैं? शेड्यूल नंबर वन है ad valorem fees, schedule number two का नाम याद करके जाना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। शेड्यूल नंबर टू का है फिक्स्ड फीस। और अगर बात करें, अगर बात करें शेड्यूल नंबर थ्री का, तो ये हो जाएगा कौन सा, ये हो जाएगा फॉर्म्स फॉर वैल्यूएशन। क्या हो जाएगा? Forms for what? Forms for valuation. Okay, valuation, yes और नो? देखो इसमें स्टेट स्टेट क्या कर सकती है, अमेंडमेंट कर सकती है, अगर राज्य राज्य अपने अनुसार इसमें चेंजेस कर सकती है, इसलिए इसको स्टेट लिस्ट में इन बेसिकली इंक्लूड किया जाता है। Okay, thank you Jamal ji. अब देखिए आगे की बात, मैंने तीनों अनुसूचियां बताई आप सभी को, पहली अनुसूची, दूसरी अनुसूची और तीसरी अनुसूची, राइट, यस और नो। तो तीनों अनुसूचियों के नाम याद करके जाइएगा, पूछा जाएगा। एड वैलरम फीस क्या होता है, फिक्स्ड फीस क्या होता है और फॉर्म क्या होते हैं, फॉर्म फॉर वैल्यूएशन। देखो जो पहला शेड्यूल है वो ये बताता है आपके सूट की प्रोसीडिंग की वैल्यू के अनुसार आपको कोर्ट में फीस जमा करनी पड़ेगी। शेड्यूल नंबर टू बताता है एक फिक्स्ड वैल्यू है, एज इट इज आपको जमा करनी पड़ेगी। फॉर्म नंबर तीन, शेड्यूल नंबर तीन बताता है फॉर्म्स फॉर वैल्यूएशन, किस मैनर से, किस प्रक्रिया, किस फॉर्मेट में सूट्स का वैल्यूएशन किया जाए कि प्रोसीडिंग कितने रुपए की है। आगे चलते हैं। I hope ये चार्ट आप सभी को क्लियर हो गया होगा। अभी इस चार्ट को हम एक एक को और अच्छे से डिस्कस करेंगे साथियों। आने में आज थोड़ी देर हो गई थी, उसका कारण यही था कि टेक्निकल इश्यूज बहुत होती हैं साथियों। क्या हुआ कि पूरी फाइल ही गड़बड़ हो गई थी, है ना, तो थोड़ा बहुत देरी होता है, मैं इंटेंशनली नहीं करता हूं कभी। देखो जैसे ये फाइल है ना, Rajasthan court fee and suits valuation act, ये देखो इस तरह से अलाइनमेंट पूरा बिगड़ गया था, तो इसलिए आने में देरी होती है कभी कभी। यस, अब बात करते हैं अपने एक्ट की शुरुआत करते हैं। चलिए, ओके ओके, जो जितना भी कोशिश होगा मैं इस बार, मैं वैसे भी इस महीने में बहुत सारे सेशंस लिया हूं यूट्यूब पर, अगले मंथ भी मैं आपके लिए यूट्यूब पर आकर लेक्चर्स प्रोवाइड करता रहूंगा, निश्चिंत रहिएगा। अब देखिए आगे की बात, अगर मैं चैप्टर वन की बात करूं तो यह होता है प्रिलिमिनरी। प्रिलिमिनरी में जो सेक्शन नंबर वन है साथियों, आज तक किसी ने यह कंक्लूड नहीं किया होगा जो मैं आपको कंक्लूड करने जा रहा हूं सेक्शन नंबर वन को लेकर। और जो स्टूडेंट्स इस एक्ट को पढ़ रहे हैं, वो टीपी एक्ट को अगर पढ़ना चाहते हैं तो उनको वहां पर भी हेल्पफुल रहेगा सेक्शन नंबर वन। अरे सर गजब बात कर रहे हैं, ये सेक्शन वन टीपी एक्ट में कैसे हेल्पफुल रहेगा, चलिए देखते हैं। शॉर्ट टाइटल का मतलब होता है संक्षिप्त नाम। This act may be called the court fee act 1870। ये एक्सटेंड कहां होता है, पूरे भारत में होता है, लेकिन ये कह रहा है एक्सेप्ट पार्ट बी स्टेट्स। ये पूरे भारत में एप्लीकेबल होता है साथियों, लेकिन जो पार्ट बी स्टेट्स हैं एक नवंबर 1956 के पहले जो पार्ट बी स्टेट्स के अंदर कवर होते हैं उन राज्यों पर यह लागू नहीं होगा साथियों, उन राज्यों पर यह लागू नहीं होगा। तो अब देखते हैं पार्ट बी स्टेट्स कौन से होते हैं, जरा देखिएगा। पहले कमेंसमेंट की बात कर लेते हैं। ये एक्ट कमेंस कब हुआ था? एक अप्रैल 1870 को, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1870 को, ठीक। अब मैं आपको यह बताने जा रहा हूं ये पार्ट बी स्टेट्स होते क्या हैं, ध्यान से देखिएगा। पार्ट बी स्टेट्स होते कहां, होते क्या क्या हैं, ध्यान से देखिए। स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956, राज्य पुनर्गठन अधिनियम, आप सभी को पता है जब संविधान का एक सातवां संशोधन आया था 1956 में, उसी समय की यह बात है। क्या हुआ था साथियों, एक एक्ट आया था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956। मतलब हर राज्य को रीऑर्गेनाइज किया जा रहा था, उनकी बाउंड्रीज की जो एरिया होता है वो चेंज हो रहा था। तो ध्यान से देखिएगा, दिस एक्ट, क्या कह रहा हूं, this act came into effect at the same time as the Constitution 7th Amendment Act 1956. तो यह एक्ट संविधान के सातवें संशोधन के टाइम ही, अमेंडमेंट के टाइम आया था। It changes to India's state boundaries, इसने इंडिया के स्टेट बाउंड्रीज को चेंज किया। The Constitution of India came into force on 26 जनवरी 1950। और देखो एक्ट 1956 का है, 1956 का। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कब आया था? 1950 में। अब ध्यान से समझिए मैं बताने क्या जा रहा हूं। जब 1956 के अंदर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया साथियों, उसी दौरान क्या हुआ, हम्म, उसी दौरान क्या हुआ, इसने 1956 वाले कानून ने, इस लॉ ने पूरी जितनी भी हमारी एरिया थे उसको तीन कैटेगरी में बांटा। It classified the states, it classified the states into three categories, also classified as a class of territory. मतलब टेरिटरी के आधार पर, एरिया के आधार पर तीन टुकड़ों में हमारे देश को बांटा गया, एरिया के आधार पर। मतलब स्टेट्स एक तीन A, part A B A state, part B state, part C state, एक और बनाया गया पार्ट डी स्टेट। ये तीन अलग है, एक चौथा अलग है। तो कुल मिला के थ्री प्लस वन कैटेगरी बनाई गई। मैं आपको क्या समझा रहा हूं कि पूरे भारत पर लागू होता है, लेकिन पार्ट बी स्टेट्स पर लागू नहीं होता है। अब पार्ट बी स्टेट होता क्या है, तो सुनिए, एक कानून आया था 1956 में, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956। उसने पूरे भारत को, पूरे देश को चार कैटेगरी में बांटा, चार कैटेगरी में बांटा। पहली कैटेगरी थी पार्ट ए स्टेट, दूसरी कैटेगरी थी पार्ट बी स्टेट, तीसरी थी पार्ट सी स्टेट और चौथी थी पार्ट डी स्टेट। अब इन तीनों को स्टेट वाइज, पहले वाले में नौ राज्यों को डाला, दूसरे वाले में आठ राज्यों को डाला। इसी से हमारा संबंध है पार्ट बी से। सी स्टेट में दस राज्यों को डाला और डी में एक, एक टेरिटरी अंडमान निकोबार, एक अंडमान एंड निकोबार को डाला गया। यस और नो? अब देखिएगा उस, अब ये एक्ट क्या कह रहा है, जो पार्ट बी स्टेट्स हैं, पार्ट बी स्टेट्स कौन से हैं? पार्ट बी स्टेट्स ये वाले हैं दोस्तों, ये वाले आपके पार्ट बी स्टेट्स हैं। यहां पर कोर्ट फी एक्ट लागू नहीं होगा। Court fee act Court fees act लागू नहीं होगा। तो कौन कौन से पार्ट बी स्टेट्स हैं? देखिए, पहला एक तो हैदराबाद है, ये उस जमाने की बात चलिए, नाम भी अलग दिखेंगे आप सभी को। हाँ बिस्सा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप विवेक हैं बट विवेक लगते नहीं है। चलिए, हैदराबाद हो गया, राजस्थान हो गया, सौराष्ट्र हो गया, एंड मध्य भारत हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, मैसूर हो गया, त्रवनकोर हो गया, पेप्सू राज्य। पेप्सू राज्य का मतलब क्या था? Patiala and East Punjab states union. याद रख लेना फुल फॉर्म क्या होता है। P for Patiala, E for east, P for Punjab, S for state and U for union. तो इन आठ राज्यों पर पार्ट बी स्टेट्स के नाम से जानते हैं और इन पर कभी अप्लाई नहीं होता है। छोटी सी जानकारी, इन राज्यों को गवर्न राज प्रमुख करते थे और इनका अपॉइंटमेंट कौन करता था? भारत का राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति इन राज प्रमुखों का अपॉइंटमेंट करते थे। तो कुल मिला के साथियों, आज समझ में आया कि ये पूरे भारत पर लागू होता है, लेकिन पार्ट बी स्टेट पर लागू नहीं होता, क्योंकि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 आया था जिसने आठ राज्यों के नाम बताए थे, ये यहां पर ये एक्ट लागू नहीं होंगे। चलिए आगे की बात करते हैं। अब सेक्शन वन के कंप्लीशन के बाद हम बात करते हैं सेक्शन वन ए। पहला short title, extent and commencement, सभी को समझ में आया? यस, नमस्ते परिहार। बट अब अपने अगले सेक्शन की बात करें वन ए, ये पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या है? अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स की बात करें या ऑफिसर्स की बात करें तो वहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट आ जाएगा। अगर राज्य के डॉक्यूमेंट ऑफिसर्स की बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट आएगा। तो appropriate government can be state government और can be central government as per situation. आगे चलते हैं। इसके बाद एक नया सेक्शन और है, सेक्शन वन बी। ये वन बी सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ के लिए। This section, section number one B is applicable to Chhattisgarh और कहीं पर एप्लीकेबल नहीं है। क्या है? It is Chhattisgarh specific section. इसके अंदर दो बातें बोली गई वन बी के अंदर, याद रखना एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मेमोरेंडम ऑफ अपील जो होता है, क्या उसके अंदर क्या इंक्लूड होता है? Memorandum of cross objection include होता है क्या? Yes, memorandum of appeal includes memorandum of cross objection. एक और फॉर्मूला है, सूट के अंदर, वाद के अंदर क्या अपील भी आते हैं क्या? यस, वाद के अंदर अपील भी इंक्लूड होता है। तो कुल मिला के वन बी दो डेफिनेशन दे रहा है। पहला, मेमोरेंडम ऑफ अपील के अंदर memorandum of cross objection include होता है। दूसरी बात, मेमो सूट के अंदर अपील इंक्लूड होता है। यस और नो? स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का सेकंड पार्ट, ठीक है, चलो अभी अभी मैं अगले महीने में जो आ रहा है हमारा फ्रेश मंथ, उसमें मैं एक पार्ट और लेके आ जाऊंगा स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की। बहुत ज्यादा लोग स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सेकंड पार्ट लाइए। चलिए, तो मैं स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का प्रॉमिस करता हूं एक और नया पार्ट लेके आऊंगा। चलिए आगे, अब चलिए, ये आपका हो गया मेमोरेंडम I mean to say memorandum of appeal includes cross objection and suit includes appeal. अब सेक्शन वन ए वन बी के बाद बात करते हैं सेक्शन टू, जो कि आपका क्या हो गया है, रिपील्ड या फिर निरस्त कर दिया गया है, राइट। आगे की बात, अब सेक्शन नंबर थ्री को देखो, एकदम इजी लैंग्वेज में समझाऊंगा। क्या हो गया, yes I am in Raipur, यहां तो क्लास ही नहीं चल रही। चलिए I don't know आप क्या कह रहे हैं। सेक्शन थ्री की बात करते हैं, एक, एक ए एक बी हो गया। अब देखिए सेक्शन नंबर तीन की बात करते हैं दोस्तों, पहले इस एक्ट को पढ़ लेते हैं। लेवी ऑफ फीस का मतलब होता है फीसों का उद्ग्रहण करना। क्या कहते हैं, फीसों का उद्ग्रहण। लेवी, लेवी का मतलब थोपना। अब फीस आपके ऊपर कैसे थोपा जाएगा, ऐसे देखो कैसे। अगर बात करूं इन हाई कोर्ट्स, इन हाई कोर्ट्स की अगर बात करूं साथियों, या in presidency small cause court की बात करूं, तो दो जगह पहले क्या होते थे, ये देखो जो फीस की बात आएगी वो ऑल कोर्ट्स की बात आएगी, बट ये एक्सेप्शनल दो को पहले समझा रहा है कि अगर फीस हाई कोर्ट की बात चले उच्च न्यायालय में, या presidency small cause court S C C, अगर इनकी बात चले या फिर एच सी की बात चले, तो इन दोनों जगह पर, इन दोनों जगह पर दोस्तों the fees shall be collected in the manner hereinafter appearing. बड़ी अच्छी बात कह रहा है, ये मजाक वाला सेक्शन है। ये क्या कह रहा है कि हाई कोर्ट के अंदर और स्मॉल कॉज कोर्ट के अंदर जो फीस कलेक्ट की जाएगी वह उसका मैनर यहां नहीं है, आगे बताया जाएगा, आगे आने वाले सेक्शंस में। आगे कहां बताया जाएगा, चलिए देखते हैं, चार पांच छह सात के अंदर बताया जाएगा। यस और नो। तो कुल मिला के मतलब फर्दर सेक्शंस में सिर्फ सेक्शन तीन में क्या याद रखना है, लेवी ऑफ फीस। फीस किसके हिसाब से चार्ज किए, चार्ज किया जाएगा, हाई कोर्ट की बात करें और स्मॉल कॉज कोर्ट की बात करें, नॉर्मल कोर्ट्स की बात नहीं हो रही, इन दो कोर्ट की, इनमें फीस का मेथड वही होगा जो फर्दर प्रोविजंस में बताया जाएगा। अब चलिए सेक्शन नंबर फोर की बात करते हैं, तो हम अभी देखेंगे क्या मैनर बताया गया है। सेक्शन नंबर चार की बात करें साथियों, तो सेक्शन नंबर चार क्या कहता है, fees on documents filed in high courts in the jurisdiction. इसका मतलब क्या रहा, उन दस्तावेजों पर फीसें जो हाई कोर्ट में उनकी अधिकारिता में फाइल की गई है। आएंगे आएंगे जयपुर में भी आएंगे दोस्तों, चलिए टाइम आने दीजिए, सब जगह मिलेंगे। अब देखिए मैं क्या कह रहा हूं, हाई कोर्ट का अगर ज्यूरिसडिक्शन की बात करें, हाई कोर्ट का मामला चल रहा है तो हाई कोर्ट की बात करें तो यहां पे हाई कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन कौन कौन सा होता है। एक तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज्यूरिसडिक्शन होता है हाई कोर्ट का, दूसरा इसका अपीली अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन होता है, तीसरा रेफरेंस का भी इसका क्षेत्राधिकार होता है, चौथा रिवीजन का भी ये ज्यूरिसडिक्शन रखता है। कौन?
ये कौन रखता है? हाई कोर्ट। तो हाई कोर्ट जो है वह एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, अपीलेट, रेफरेंस और रिवीजन की ज्यूरिसडिक्शन रखता है। अच्छा, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है साथियों, इसके दो कैटेगरी है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी में सिविल ज्यूरिसडिक्शन भी हो सकता है और क्रिमिनल ज्यूरिसडिक्शन भी हो सकता है। यस और नो? इसको हटाइए। मतलब हाई कोर्ट्स के पास अगर ज्यूरिसडिक्शन की बात करें तो यहां पर चार तरह के हाई कोर्ट के पास ज्यूरिसडिक्शन होते हैं। पहला है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो सिविल और क्रिमिनल हो सकते हैं, दूसरा एपिलेट, तीसरा रेफरेंस, चौथा रिवीजन। अब देखिए मैं क्या बोल रहा हूं, इन सभी के रेस्पेक्ट में कॉमन बात, document will only be filed and after the fees is paid as per the schedule. Section चार सीधी सीधी बात कह रहा है कि डॉक्यूमेंट को तभी फाइल किया जाएगा जब आपने हाई कोर्ट में फीस जमा कर दी है। अगर आपने अपनी फीस जमा नहीं करी है तो उसको डॉक्यूमेंट को एंटरटेन नहीं किया जाएगा। Getting my point, yes और नो? सभी को समझ में आया बात? ये सिंपल सी बात कह रहा है, ये हाई कोर्ट के जुरिस्डिक्शन है, आप इनमें आ रहे हो, कोर्ट में केस लेके आ रहे हो, और अगर आपने document will only be filed on and after the fees is paid as per the schedule. Schedule मतलब क्या? शेड्यूल नंबर एक, शेड्यूल नंबर दो। अगर आपने फीस जमा नहीं करी तो बाबा टा, टाटा बाय बाय, आपको कोई एंटरटेन नहीं करेगा। अब चलिए, ये जनरल बात बता रहा था, अब देखिए दूसरी बात, सेक्शन पांच क्या कहता है। मान लीजिए कितनी फीस चार्ज की जाए, ऐसा मतभेद पैदा हो गया, डिफरेंसेस अराइज हो गए। When differences arises as to necessity of paying fees, कभी-कभी ऐसा होता है कोर्ट में आप कहते, आपको कहा जाता है इतनी कोर्ट फीस पे करिए, लेकिन दिक्कत क्या आती है, आप मना कर देते हैं कि नहीं हम ये कोर्ट फी पे नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे हिसाब से क्या है, यह कोर्ट फीस ज्यादा है। तो उस समय डिफरेंसेस अराइज होंगे कि नहीं होंगे आपके और जो वो चार्ज कर रहा है फीस दोनों के बीच में, तो आप कहेंगे यस सर डिफरेंस तो अराइज हो ही जाएगा। तो उस डिफरेंस को सॉल्व कौन करेगा? मैंने चार्ट फॉर्म में, वैसे ये पूरा बिखर गया है चार्ट, फिर भी कोशिश करूंगा यहां मैं आपको समझा सकूं। चलिए ज्यादा दिक्कत नहीं है, कोई इश्यू नहीं। देखिए मैं आप सभी को बता देता हूं, अगर मान लीजिए डिफरेंस अराइज हो जाता है as to necessity of paying fees, कि कितना फीस दिया जाए, या फीस देने की भी आवश्यकता है या फीस देने की आवश्यकता नहीं है। अगर मामला हाई कोर्ट है, in the high court, right, in the small cause court, ये कॉज कोर्ट यहां आएगा, ठीक है दोस्तों। थोड़ा सा आज मैंने बोला ना आज पूरी फाइल गड़बड़ हो गई है, कोई बात नहीं, अब वापस से रिफ्रेश करके अच्छे से बना के दूंगा मैं बाद में। तो अगर मामला हाई कोर्ट में है तो वहां पर क्या होगा, इसको भी यहां हटा के लघु न्यायालय में, चलिए अब तो सही हो गया ये फाइल पूरी। देखिए When differences arises as to necessity of paying fees, और कहां पर हाई कोर्ट के अंदर ये डिफरेंस एरोज होते हैं, तो साथियों वहां पर एक टैक्सिंग ऑफिसर होता है जिसको हम क्या कह सकते हैं, न्यायालय विनिर्धारक अधिकारी, ठीक है। टैक्सिंग ऑफिसर जो कि डिक्लेयर्ड बाय चीफ जस्टिस होता है, वह डिसाइड करेगा कि आपका कितना फीस बनता है। देखो सिंपल सी बात, एक लाइन में समझ जाओ। न्यायालय में गए, कोर्ट में गए, दुविधा पैदा हो गई, फीस इतनी है, आप कह रहे हैं ये इतनी लगेगी, कोर्ट कह रहा है ज्यादा लगेगी, तो वहां पर दुविधा होगी, तो उस दुविधा को, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक अधिकारी होता है जिसका नाम क्या है, टैक्सिंग ऑफिसर। अब टैक्सिंग ऑफिसर क्या करेगा, डिसीजन करेगा। हाई कोर्ट के अंदर टैक्सिंग ऑफिसर अपना निर्णय देगा। अच्छा, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है टैक्सिंग ऑफिसर को डिक्लेयर कौन करता है, चीफ जस्टिस। जो उस कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं हाई कोर्ट के, वो क्या करते हैं, वो डिक्लेयर करते हैं कौन हमारा टैक्सिंग ऑफिसर होगा। अब देखिए इन्होंने डिसाइड कर दिया इतना होगा, the decision shall be final. जो क्वेश्चन, जो क्वेश्चन ऑफ, uh, फीस है, जो टैक्सिंग ऑफिसर डिसाइड कर देगा वह फीस हमेशा फाइनल होगी, उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। लेकिन साथियों एक बात और ध्यान रखिएगा, if the question is of general importance, अगर जो ये क्वेश्चन है वो सामान्य सार्वजनिक महत्व का है, यस और नो, अगर क्वेश्चन आपके सार्वजनिक महत्व का है, then it will be referred to the chief justice of high court. तो कुल मिला के दोस्तों अगर मैं कंक्लूजन की बात करूं कि अगर अमाउंट को लेकर डिफरेंसेस एरोज होते हैं, अगर अमाउंट ऑफ फीस को लेकर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है, विवाद हो जाता है, तो उसको सॉल्व करने के लिए या तो टैक्सिंग ऑफिसर उसको डिसीजन देगा, in general taxing officer decide करता है कितनी फीस होगी, और अगर क्वेश्चन जनरल इंपॉर्टेंस का है साथियों तो उसको कौन डिसाइड करेगा, chief justice of high court. Yes और नो, यहां का मामला क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एक साइड थम्स अप कर दें कि यहां का मामला क्लियर हुआ या नहीं हुआ, किस मामले में, हाई कोर्ट के मामले में अगर डिफरेंस अरोज होता है तो। अब सुनिए, अब बात करते हैं दूसरे कोर्ट की। अगर स्मॉल कॉज कोर्ट की बात करें, लघुवाद न्यायालय की बात करें साथियों, तो यहां पर टैक्सिंग ऑफिसर नहीं आएगा, यहां पर कौन आएगा, क्लर्क ऑफ द कोर्ट. जो क्लर्क होता है उस कोर्ट का, वह क्लर्क डिसीजन देगा कितना चार्ज आपको देना पड़ेगा। तो अगर हाई कोर्ट की बात करें तो विवाद को सॉल्व टैक्सिंग ऑफिसर करता है, अगर स्मॉल कॉज कोर्ट की बात करें तो क्लर्क जो है वह डिसाइड करता है, ठीक है। और जो क्लर्क का <clears throat> माफ कीजिएगा वेट, जो क्लर्क का डिसीजन होगा वह फाइनल होगा। लेकिन क्वेश्चन अगर जनरल इंपॉर्टेंस का हो, अगर क्वेश्चन जनरल इंपॉर्टेंस का हो तो वहां पर वह डिसीजन कौन लेगा? वह डिसीजन यहां पर भी refer to the first जज ऑफ सच कोर्ट, उस कोर्ट का जो पहला जज होगा वो निर्णय देगा। तो एक बार इसका भी कंक्लूजन हम यहीं लिख लेते हैं। इसका कंक्लूजन हमने यहां लिख लिया, इसका कंक्लूजन देखिए, अगर जो अमाउंट ऑफ फीस के लेके डिफरेंस यहां पर आया स्मॉल कॉज कोर्ट में, तो उसको decide in general taxing officer की जगह क्लर्क करेगा वहां का। और अगर जनरल इंपॉर्टेंस का क्वेश्चन है साथियों, तो वो कौन डिसाइड करेगा? फर्स्ट जज, पहला जज जो उस कोर्ट का होता है। चलिए आगे की बात करते हैं। आई होप सभी को सेक्शन नंबर फाइव तक क्लियर हो गया। यस और नो जल्दी से बताएं साथियों, यस और नो। चलिए फिर आगे की बात करते हैं। अभी एक टॉपिक आपका आएगा कंप्यूटेशन ऑफ फीस। क्या बोल रहा हूं मैं? Computation of fees payable in certain suits. आप देख रहे होंगे ये आपका very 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 important category में आएगा। तो अभी थोड़ी देर बाद मैं आप सभी को इसका पूरा लिस्ट बना के दे दूंगा इन शॉर्ट में कि कैसे कैसे कंप्यूटेशन ऑफ फीस पेबल होगा। ठीक है, अभी सेक्शन सेवन को थोड़ा सा रोक के आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं, लेकिन आगे के सेक्शंस में अभी नहीं पढ़ाऊंगा आपको। अब मैं तरीका चेंज करूंगा। जो हमने सेक्शन पांच तक की पढ़ाई करी है, क्या कह रहा हूं, सेक्शन पांच तक की पढ़ाई करी है, उसको हम अब सेक्शन सिक्स से जोड़ेंगे। सेक्शन सिक्स क्या कहता है साथियों, ध्यान से देखिएगा। एक और सेक्शन आपका है section number six. Section number six क्या कहता है, जो आपने तीन चार में क्या पढ़े थे हाई कोर्ट के बारे में, स्मॉल कॉज कोर्ट के बारे में, उसने क्या बोला, इसका जो मैनर है वो आगे दिया रहेगा। तो सेक्शन सिक्स क्या कहता है, आपके मुफस्सिल कोर्ट ऐसा कुछ लिखा होगा, वो इन जनरल ऑल कोर्ट्स के ऊपर लागू होता है। तो section six in general all courts, जितने भी लाइक जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स वगैरह होते हैं उन सब पर, उन सब पर यह लागू होता है। यस और नो? तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह जितने भी होते हैं उन पर यह लागू होता है। अब मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, यहां पर जो प्रक्रिया अपनाई जाती है, एक बात बताइए, इन जनरल अगर आपको फीस वसूलना है, कोई फीस नहीं दे रहा है, तो आप कौन सी प्रक्रिया अपनाते हैं? मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, अगर फीस कलेक्ट करना है साथियों, तो फीस कलेक्ट करने के लिए आपकी वहां पर जो अधिकारी हैं स्टेट गवर्नमेंट के सब्जेक्ट टू वो डिसाइड करते हैं, लेकिन वो कौन सा मैनर फॉलो करते हैं फीस को कलेक्ट करने के लिए, तो ये जो कलेक्टर नहीं होते हैं आपके डिस्ट्रिक्ट के, कलेक्टर ऑफ डिस्ट्रिक्ट, जो कलेक्टर ऑफ डिस्ट्रिक्ट फॉलो करता है मैनर, उसी मैनर को वो, जैसे रेवेन्यू को, रेवेन्यू, हाँ रेवेन्यू को जैसे कलेक्ट करने के लिए कलेक्टर जो जो प्रक्रियाएं अपनाता है उसी को ही वो फॉलो करता है। यस और नो? यस, सभी को क्लियर? चलिए चलिए आगे की बात देखिए। अब लगे हाथ में सेक्शन सेवन को चलो बता के फिर आपको थोड़ा सा मैं बैक से स्टार्ट करूंगा। Court computation of fees payable in certain suits. तो चलिए अब हम देखते हैं कि फीस कैसे कैलकुलेट करोगे आप, कि इस चीज का इतना फीस है, इस चीज का इतना फीस है। तो पहले मैं बता देना चाहता हूं, सेक्शन सेवन के नोट्स बनवा देना हूं, लिख लीजिए मेरे साथ साथ। Section number seven, calculation of fees. Calculation of fees कैसे कैलकुलेट करेंगे दोस्तों, चलिए कैलकुलेशन ऑफ फीस, पहला पॉइंट आप सभी के सामने है, ध्यान से देखिएगा। हाँ तो लिखिएगा, ऐसे लिख लीजिए, calculation of fees payable in, payable in, देखिए राइटिंग पे मत जाइएगा, राइटिंग तो ऐसे ही रहेगा, गांधी जी के द्वारा हमें दी गई है विरासत में, बस आप लोग अपनी नोटबुक में समझ में आए बोल रहा हूं, लिख लीजिएगा। तो computation of fees payable in following suits, in following suits, निम्न वादों में कैसे कंप्यूट किया जाएगा, फॉलोइंग सूट्स। चलिए हिंदी में भी लिखूं क्या, अगर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है बता दीजिएगा, कोई शर्म नहीं है, थोड़ा बहुत हिंदी में भी मैं लिख दूंगा, एक बार लिख ही देता हूं। हाँ, निम्न वादों में जल्दी जल्दी लिखिएगा क्योंकि सात बहुत बड़ा सेक्शन है। निम्न वादों में, ठीक है, सेवन बहुत बड़ा सेक्शन है इसलिए इसको इस तरह से लिख रहा हूं। संदेह, आपके कमेंट्स को भी देख रहा हूं, संदेह फीसों की, फीसों की गणना, कैसे फीसों की गणना करेंगे जरा देखते हैं। ओके, पहला पॉइंट लिखिएगा साथियों, पहला पॉइंट लिखिएगा सूट फॉर मनी। क्या कह रहा हूं, अगर सूट फाइल किया जाता है किसके लिए, सूट फॉर मनी के लिए। सूट फॉर मनी का मतलब आप लोग समझते हैं धन के वादों में। क्या कह रहा हूं, धन के वादों में। अब बताओ जो सूट मनी से संबंधित है उसका कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा, अमाउंट जितना क्लेम किया है। मनी का सूट था, मैंने कहा मुझे 50 लाख रुपए चाहिए तो 50 लाख के ऊपर कोर्ट फी लगेगी। तो सिंपल सी बात है, इसमें क्या लिखेंगे आप लोग, amount claimed, amount claimed. Amount claimed का मतलब क्या होता है, दावों की राशि। जल्दी जल्दी लिखिए, बाकी तो सब मैं कंटेंट फॉर्म में समझा दूंगा। ये थोड़ा सा क्या लगता है फाइल से डिलीट हो गया, तो मैं अपने हिसाब से अब उसके हिसाब से लिखवा दूंगा। एक बार आप लोग लिख लीजिए, फिर आपके कमेंट्स को मैं देख पाऊंगा। अब देखिए, ओ हो हो, can not add more than hundred canvas. Okay, दिक्कत क्या आ गई, अब फाइल ही आगे नहीं बढ़ सकती। चलिए आगे की बात हम ऐसे कर लेते हैं, यहां पर लिखता जाऊं क्या साथियों, यहां पर जगह ही नहीं है। प्लीज वेट, मैं कुछ फाइल डिलीट कर देता हूं जो काम का नहीं है। प्लीज वेट दोस्तों, है ना, प्लीज वेट अ मिनट।
ताकि कुछ तो मिल जाए। ओके चलिए, तो अब आई होप दो पेज मुझे मिल जाएंगे। सो, पहला क्या, अब एकदम शॉर्ट में चलेंगे है ना, क्योंकि पेज नहीं है इसमें ज्यादा। सूट फॉर मनी, अगर मनी का वाद आता है तो। दूसरी बात आप याद रखिएगा साथियों, दूसरा बात क्या कह रहा हूं मैं बोल भी दूंगा, आप लिख भी डिक्टेट कर देता हूं। चलिए, सूट फॉर मनी हो गया अमाउंट क्लेम, जितना लिख पा रहा हूं लिख देता हूं, वरना डिक्टेट कर दूंगा, लिख लीजिएगा। दूसरा लिखिए फॉर मेंटेनेंस एंड एन्यूटीज, अगर कोई भी सूट होता है किसके लिए, for maintenance, for maintenance and annuities, and annuities. इसको हिंदी में बोल दूंगा, हिंदी में लिखते रहिएगा, हिंदी नहीं लिखूंगा। लिखिए भरण पोषण और वार्षिकियों के संबंध में, भरण पोषण और वार्षिकियों के संबंध में कितना फीस आएगा, तो लिखिएगा ten times of the amount claimed per year. कितना, ten times of the, ten times of the amount claimed per year. Yes और नो। फिर अगर तीसरी बात करें साथियों, मूवेबल प्रॉपर्टी का मामला आता है अगर आप सभी का, मूवेबल का मतलब जंगम संपत्ति, अगर मूवेबल प्रॉपर्टी का मामला आता है तो कोर्ट फी कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसका खैर कोर्ट फी कैलकुलेट करने का अलग तरीका होता है। हम मार्केट वैल्यू इसकी देखेंगे, एमवी का मतलब क्या हो गया, इसकी मार्केट वैल्यू पता करेंगे कि भाई ये मूवेबल प्रॉपर्टी है, इसकी मार्केट वैल्यू आज के कोर्ट कहेगा इस मूवेबल प्रॉपर्टी की मार्केट वैल्यू बताओ। अगर मान लो भले ही पचास लाख की प्रॉपर्टी है, मार्केट में उसकी दस लाख कीमत है, तो दस लाख पे कोर्ट फीस लग जाएगा। यस और नो। आगे देखिएगा, और चौथा पॉइंट लिखिए इन सूट्स, चौथा पॉइंट क्या कह रहा हूं, इन सूट्स अगर जो वाद है, जो वाद है कौन से संबंधित वाद है, इन सूट्स कौन कौन से सूट, मूवेबल प्रॉपर्टी का पहला लिखिएगा मूवेबल प्रॉपर्टी। अगर मूवेबल प्रॉपर्टी से संबंधित कोई सूट है, राइट, मतलब आपका जंगम, जंगम संपत्ति जिसकी of market value not given, मतलब उसकी मार्केट वैल्यू नहीं है, ऑफ नो मार्केट वैल्यू लिख दो शॉर्ट में, ऑफ नो मार्केट वैल्यू। यहां मार्केट वैल्यू निकल रही थी, अब यहां पर मार्केट वैल्यू नहीं है। या फिर कोई भी, कोई भी दूसरा पॉइंट लिख लीजिएगा, इसके अंदर आते हैं, जैसे डिक्लेरेटरी डिक्री हो गई, डिक्लेरेटरी डिक्री के बात आ गई, डिक्लेरेटरी डिक्री। तीसरी बात ध्यान से देखिए, डिक्लेरेटरी डिक्री के बाद क्या आएगा, थर्ड पॉइंट, डिक्लेरेटरी डिक्री आप कहां पढ़ते हैं, section 34 of specific relief act. अब देखिए तीसरा पॉइंट आ गया इंजंक्शन, या फिर चौथा पॉइंट आपका क्या आ जाएगा, इंजंक्शन के बाद तीन हो गया, चौथा, हाँ इंजंक्शन के बाद आ सकता है ईजमेंट। ईजमेंट की अगर बात आ जाए साथियों तो ईजमेंट के केस में भी, या फिर अकाउंट्स, ईजमेंट को क्या कहते हैं, सुखाचार, या फिर अकाउंट्स की बात की जाए, किसकी बात कर रहा हूं, अकाउंट्स की बात की जाए, तो इन सभी सिचुएशंस में वैल्यू ऑफ रिलीफ आप कितना चाहते हैं उसके हिसाब से कोर्ट फी लगेगा। वैल्यू ऑफ रिलीफ सॉट, या फिर कह सकते हैं कि आप वैल्यू ऑफ रिलीफ कितना क्लेम करते हैं, that is claimed by plaintiff, जो क्लेम करता है प्लेंटिफ उसके हिसाब से। अब आगे की बात, ठीक, यहां तक सभी को क्लियर या नहीं क्लियर, या कोई भी, हाँ यहां तक समझ गए। तो मेरा कहने का मतलब क्या है कि अगर सूट मूवेबल प्रॉपर्टी जिसकी मार्केट वैल्यू नहीं पता, या फिर declaratory decree, injunction, easement, account से संबंधित है, तो जो प्लेंटिफ क्लेम कर रहा है उसके हिसाब से यहां पर लिया जाएगा। तो ये चार पॉइंट आई होप सभी को लर्न हो गए। बस आपको उधर वाली वैल्यू याद रखनी है। क्या कह रहे हैं भाई, आपका क्वेश्चन क्या है सर, अगर कोई लड़के के ऊपर सत्रह साल में कोई एलिगेशन लग, लगा पता नहीं चल पाया और इक्कीस साल का होगा, पूरा प्रॉपर देखो माजरा क्या है पूरा बताओ, ऐसे थोड़ी ना समझ में आएगा भाई, यस और नो। चलिए पूरा माजरा बताया करो क्या है, ऐसे अचानक से क्या पता चलेगा क्या चीज है। हम्म तो कुल मिला के तीन पॉइंट्स आई होप डिस्कस कर दिया मैंने आप सभी को सेक्शन सेवन के अंदर कि सूट पहला मूवेबल मनी के संबंध में है तो ऐसा होगा, दूसरा इसके अलावा दूसरा इसके अलावा मैंने बता दिया maintenance and annuities, movable property, suit for movable, declaratory decree, injunction, easement और अकाउंट से संबंधित है तो क्या होगा। ठीक है, अब चलिए चार पॉइंट हो गए, पांचवें पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। पांचवा पॉइंट क्या है साथियों, ध्यान से देखिएगा। पांचवा पॉइंट क्या है ध्यान से देखिएगा, लिखिए, मैं डिक्टेट कर दूं क्या फटाफट, क्लास है आपका। चलिए हाँ, अब कमेंट आपका बाद में देखूंगा वर्ल्ड जी, आप ध्यान, ध्यान से आगे आगे बाद में पूछिएगा, अभी दिमाग यहीं लगा हुआ है। पजेशन की बात करूं अगर मैं आप सभी की पजेशन की बात करूं साथियों, possession of what, possession of land हो गया भाई, किसी लैंड के पजेशन की बात चल रही है, हाउस के पजेशन की बात चल रही है, या फिर कह सकते हैं कोई भी आपका गार्डन वगैरह बना हुआ है एंड गार्डन, तो इन सिचुएशंस में भी मार्केट कौन सी वैल्यू सूट के अंदर लिया जाएगा, तो आप सब बता सकते हैं इसको मैं आज होमवर्क दूंगा साथियों आपको। देखो क्यों कह रहा हूं, आप लोग बेयर एक्ट थोड़ा सा खोलें, इसमें तीन पॉइंट दिए गए हैं, कितने, एक, दो और तीन, यही से तो प्रश्न आएगा। बीस गुना टेन टाइम्स, यस और नो। बस एक होमवर्क दे रहा हूं, मुझे इसका स्क्रीनशॉट जरूर टेलीग्राम पे शेयर करिएगा। अब आगे की बात चलो चल देता हूं। छठा point, enforcement of a right of preemption. मतलब अगर प्रीएम्पशन की बात हो रही हो, प्रीएम्पशन का मतलब समझते हैं, जैसे आ, कोई प्रॉपर्टी सुफाधिकार, हक सुफाधिकार बोलते हैं, उसके वादों में अगर बात करें तो कौन सी प्रॉपर्टी होगी, तो मैं आपको बता दूं प्रीएम्पशन में क्या होता है, जैसे प्रॉपर्टी की जो वैल्यू होगी, मान लीजिए इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसको बंटवारा किया तो उसकी जो वैल्यू होगी उसके हिसाब से उसको भी कोर्ट डिसाइड करेगा। लेकिन अगर मैं पार्टीशन लिख दूं यहां पर, यहां पर क्या लिख दूं साथियों, यहां पर मैं सातवां पॉइंट अगर सिक्स ए है ये आपके बुक में, अगर मैं यहां पर लिख दूं पार्टीशन के केस में क्या वैल्यू ली जाएगी, तो पार्टीशन के केस में मान लीजिए दो भाइयों में प्रॉपर्टी बटी, ए और बी दो भाई थे, और प्रॉपर्टी का जो सूट जो प्रोसीडिंग था उसकी वैल्यू पचास लाख थी, तो पच्चीस लाख ये पे, पच्चीस लाख पर ये कोर्ट फी देगा, पच्चीस लाख पर ये कोर्ट फी देगा, यस और नो। तो पार्टीशन के केस में भी क्या होता है, इस तरह से चलता रहता है। इसके अलावा मैं आपको डिक्टेट कर देता हूं, मेरे पास पेज नहीं है। अगर मैं बात करूं interest of assignee, for interest of assignee of land revenue, अगर भू राजस्व के समुद्देशित हित के वादों की बात अगर की जाती है तो साथियों, और या कह सकते हैं to set aside the attachment हो गया आप सभी का, to suit to redeem, redeem आप रिडेम्पशन के बारे में जानते ही हैं, जैसे मॉर्गेज हो गया, मॉर्गेज डीड वगैरह हो गए, ठीक है, या फिर suit by a mortgagee file होता है, या सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस होता है साथियों। तो इन सभी केसों केसों में आपको एक कीवर्ड के हिसाब से चलना पड़ता है। तो मैं आप सभी को कीवर्ड लिखवा देता हूं, देखिए ध्यान से मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप सभी को, लिख लीजिए सभी लोग एक बार। अगर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए सूट है तो सेल, मॉर्गेज और लीज जो अवार्ड किया जाता है वो कोर्ट फी डिसाइड करेगा। बट अगर बात करें आपको मॉर्गेज प्रॉपर्टी का, डीड का, तो यहां पर आपको प्रिंसिपल मनी जो आपने सिक्योर्ड करी है, ड्यू अमाउंट जो क्लेम किया उसके हिसाब से चलेगा। चलिए इस सेक्शन सेवन का मैं आपको प्रॉपर तरीके से नोट्स अभी प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पर, ठीक है। तो टेलीग्राम का लिंक मैं शेयर कर दूंगा ताकि वहां से आप नोट्स सेक्शन सेवन का चार्ट फॉर्म में पढ़ लें, ताकि एक एक लाइन का है, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत आपको नहीं पड़नी चाहिए। तो यहां पर आज मेरे पास पेज नहीं है, देखो दुविधाएं बहुत सारी हुई तो मैं लिख नहीं पा रहा हूं साथियों, कोई बात नहीं, यहां तक आप कंक्लूड कर लीजिए सेक्शन सेवन तक। सेक्शन सेवन की लिस्ट मैं आपको पकड़ा दूंगा ताकि आपको और अच्छे से याद हो जाए। अब बात करते हैं सेक्शन सेवन के बाद कुछ और पॉइंट्स की, प्लीज देखिए यहां पर।
सात तक के प्रोविजंस को पढ़ने के बाद आप सभी की बारी आती है प्रोसेस फीस। यस और नो? बिल्कुल। अब प्रोसेस फीस क्या होता है उसको ध्यान से देखिएगा। प्रोसेस फीस क्या होता है? आदेशिका फीसें इसको कही जाती हैं। आदेशिका फीसेस का मतलब होता है सेक्शन नंबर ट्वेंटी। अब देखो ये क्या कहना चाह रहा है कि किस तरीके से फीस लगेगी। हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्रोवाइड कर दूंगा, सेक्शन सेवन को निश्चिंत रहिएगा। हम्म, आगे चलते हैं। अगर मैं कहूं कॉस्ट ऑफ प्रोसेस, जो भी ये कोर्ट फीस लगता है इसे कोर्ट प्रोसेस के नाम से जानते हैं। तो rules as to cost of process कैसे चलेगा? The high court shall make rules. यहां पर क्या होगा, जो हाई कोर्ट होते हैं वह रूल्स बनाते हैं। तो अगर क्वेश्चन आ जाए प्रोसेस फीस को लेकर रूल्स कौन बनाता है साथियों, प्रोसेस फीस को लेकर जो रूल बनाता है उसे हम क्या कहते हैं? हाई कोर्ट। तो high court shall make rules for the for the process fees. तो एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। अरे भाई कोर्ट के अंदर प्रोसेस फीस कौन डिसाइड करेगा? हाई कोर्ट डिसाइड करेगा। जैसे fees chargeable for serving and executing processes issued by court in its appellate jurisdiction. अगर इसके एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन में कोई मामला हो रहा हो, सिविल या रेवेन्यू कोर्ट के से संबंधित हो, क्रिमिनल कोर्ट से संबंधित हो, इन सभी मामलों में कौन रूल बनाएगा? एक हाई कोर्ट है जो आपका, वही रूल बनाएगा। और जो रेमुनरेशन होता है पियोन को कितना दिया जाए, अदर पर्सन्स को कितना रेमुनरेशन दिया जाए, वह कौन डिसाइड करेगा साथियों? वह भी आपका हाई कोर्ट ही डिसाइड करेगा। तो कुल मिला के मैं आप सभी से कहना क्या चाहता हूं, जितनी भी प्रोसीजर होती है आदेशिका फीसों को लेकर, प्रोसेस फीस जो कोर्ट का होता है, उनके संबंध में नियम कानून कोर्ट के अंदर की बात है तो हाई कोर्ट बनाएगा। जैसे अगर बात करूं मैं कि अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन को लेके, civil court, revenue court, criminal court, इन सभी को लेके हाई कोर्ट अपने नियम बनाता है। पियोन्स की संख्याएं कितनी होगी, अदर पर्सन कौन एम्प्लॉय होंगे, ये सब बताता है। अब सेक्शन इक्कीस की बात करते हैं, टेबल्स ऑफ प्रोसेस फीस, आदेशिका फीस की सारणियां। इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से देखिएगा। A table in the English and vernacular language, मतलब जो टेबल फीस, जो फीस का पूरा टेबल बना होता है कि किस मैटर पर कितनी फीस दी जाएगी। हाँ, ओनली फॉर कॉग्निजेबल केस, बिल्कुल। अब मैं आप सभी को क्या कह रहा हूं, जो टेबल होती है प्रोसेस फीस के रेस्पेक्ट में साथियों, तो मेरा यह मानना है आदेशिका फीस की सारणियां यहां पर हर वो टेबल दो भाषा में बनाई जाएगी। अरे भाई कोई कोर्ट में जाएगा उसको पता कैसे चलेगा कि यह जो फीस है आपकी यह कितनी होगी, क्योंकि कहीं कहीं पढ़े लिखे लोग नहीं होते जिनको अंग्रेजी नहीं आती, इसलिए कह रहा है जो फीस का टेबल होगा वह दो भाषा में होगा। पहला कौन सा होगा? इंग्लिश भाषा में, और दूसरा कौन सा होगा? वर्नाकुलर लैंग्वेज में। वर्नाकुलर लैंग्वेज का मतलब वहां का देशी भाषा। और इस टेबल को एक कोर्ट के अंदर जो shall be exposed to view in a conspicuous part of each court, मतलब न्यायालय में जो उचित जगह हो, जहां पर दिखता हो, उस जगह पर इसको चिपका दिया जाएगा। तो अभी देखिए वापस सुन लीजिए, प्रोसेस फीस के अंदर हमने पहला पढ़ा जो रूल्स होगा कॉस्ट ऑफ प्रोसेस को लेकर हाई कोर्ट बनाएगा। फिर हमने बोला जो टेबल ऑफ प्रोसेस फीस है वो कहां पर होगी, एक conspicuous part of each court के, uh, जहां पर जहां पर प्रॉपरली दिखे वहां पर ये चिपका रहेगा। दो भाषा के अंदर, एक तो इंग्लिश और एक वर्नाकुलर लैंग्वेज। इंग्लिश और वर्नाकुलर का मतलब देशी भाषा में, वहां की लोकल लैंग्वेज में रहेगा। फिर आगे की बात देखिए, सेक्शन नंबर 22, 20, 21 हो गया, अब 22 में आइए। Number of peons in district and subordinate courts, जिला और सबऑर्डिनेट कोर्ट की बात करें साथियों तो यहां पर नंबर ऑफ कोर्ट्स कौन डिसाइड करेगा? एवरी डिस्ट्रिक्ट जज, प्रत्येक जो जिला जज होते हैं, and every magistrate of a district shall fix the number of peons, कि कितने पियोन की आवश्यकता है ये कौन डिसाइड करेगा? ये जिला जज डिसाइड करते हैं या फिर मजिस्ट्रेट जो है आपके जिले के वो डिसाइड करते हैं। लेकिन इन सभी को सब्जेक्ट टू जो रूल्स हाई कोर्ट ने बना दिए या राज्य सरकार के द्वारा अप्रूव्ड है, उन नियमों को ध्यान में रखते हुए इनको अपॉइंटमेंट करना होता है। आगे की बात कर लेते हैं। अब बात करें सेक्शन नंबर 23 की, number of peons in revenue court. अगर मैं बोलूं रेवेन्यू कोर्ट में कितने नंबर ऑफ पियोन्स रहेंगे, तो यहां पर देखिए subject to the rules be be framed by chief controlling revenue authority and approved by the state government. मतलब इनको अप्रूव्ड किसने किया? ये देखो, ये सिंपल सी बात है, मतलब देखो ये मेन लोग हैं, चीफ कंट्रोलिंग रेवेन्यू अथॉरिटी, क्योंकि सैलरी यही देगा, राज्य सरकार की परमिशन तो लेनी पड़ती है। तो मैं ये पूछ रहा हूं नंबर ऑफ पियोन्स कितने होंगे रेवेन्यू कोर्ट में, ये डिसाइड कौन करेगा? ये ये लोग डिसाइड नहीं करेंगे, इनके नियमों के अधीन रहते हुए every officer performing the function of collector of a district shall fix. तो कुल मिला के मैं क्या कह सकता हूं, जो कलेक्टर होते हैं डिस्ट्रिक्ट के, collector of district shall fix. Yes और नो, वन लाइनर के फॉर्म में, वन लाइनर फॉर्म में बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? बिल्कुल। जो कलेक्टर होते हैं उस जिले के, वो फिक्स करते हैं नंबर ऑफ पियोन्स को लेकर। सेक्शन नंबर 24 आपका रिपील्ड हो गया है साथियों। अब बात करते हैं हमारे मोड ऑफ लेविंग फीस।
मतलब फीसों को थोपने के कितने तरीके हैं। तो पहला देखो, इस तरह की स्टाम्प ड्यूटी वगैरह आपकी लगती है, आपके फोटो में आपको दिख रहा होगा। अब इस तरह की स्टाम्प ड्यूटी को संबंध में देखिएगा, collection of fees by stamps, फीसों की स्टाम्प द्वारा वसूली। मतलब ये चीज मैं आपको क्या बोला, सेक्शन 7 के बाद मैं यहां क्यों आया हूं, क्योंकि डायरेक्टली समझाता है बेयर एक्ट को ये सेक्शंस पहले पढ़ो कि भाई जो हम फीस को कलेक्ट कर रहे हैं वो एक स्टाम्प के माध्यम से कर रहे हैं, कोई दूसरा और तरीका नहीं है। तो collection of fees by stamps, फीसों की स्टाम्प द्वारा वसूली। All fees shall be collected by stamp, simple सी बात, जितनी भी कोर्ट फीस होगी उसे हम स्टाम्प के द्वारा ही कलेक्ट करेंगे। कभी भी इनको हम लोग आ, क्या कह सकते हैं, कैश में नहीं लेंगे या अकाउंट के थ्रू नहीं लेंगे, चेक वगैरह हो गए इनके थ्रू नहीं लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ स्टाम्प के माध्यम से लेते हैं ताकि ट्रांसपेरेंसी बनी रहे और वहां पर कोई भी घपला नहीं हो, कोई भी गड़बड़ी नहीं हो। स्टाम्प्स टू बी इम्प्रेस्ड और एडहेसिव, अब जब ये स्टाम्प लगाए जाते हैं तो ये कैसे होते हैं दोस्तों, इट शैल बी इम्प्रेस्ड और शैल बी एडहेसिव। स्टाम्प छापित या आसंजक भी हो सकते हैं या फिर इनको पार्टली पार्टली भी हो सकते हैं, partly impressed and partly adhesive, yes और नो। तो देखो दो सेक्शन बताए मैंने, collection of fees by stamp, बिल्कुल ये हमेशा स्टाम्प के फॉर्म में ही फीस कलेक्ट होगी, पहली बात 25 कह रहा है। 26 कह रहा है स्टाम्प इंप्रेस्ड भी हो सकते हैं और चिपके हुए भी हो सकते हैं। अरे भाई इंप्रेस्ड का मतलब क्या हो गया, ऐसे छपा हुआ है परमानेंट। एडेसिव का मतलब क्या हो गया, चिपकाया गया है, तो दोनों हो सकते हैं, पार्टली एडेसिव पार्टली इंप्रेस्ड भी हो सकते हैं। अब सेक्शन 27 क्या कह रहा है, rules for supply numbers renewal and keeping accounts of stamp. Adhesive का मतलब चिपकाया हुआ, हाँ। अब देखो rules for supply number renewal and keeping accounts of stamp, इसका मतलब क्या रहा, the appropriate government, point to be noted my lord. मतलब अगर मैं बोलूं आप सभी को कि जो रूल होता है सप्लाई के संबंध में, नंबर के संबंध में, रिन्यू के संबंध में, keeping account of stamp, stamp के को लेकर जितने भी ये, ये नियम है, इन नियम को कौन बताएगा, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, समुचित सरकार। तो इनको लेकर नियम कौन बनाएगा, समुचित सरकार में मेक रूल्स। मतलब स्टाम्पों के प्रदाय को लेकर, स्टाम्पों की संख्या को लेकर, नवीनीकरण और लेखे को लेकर नियम कौन बनाएगा, आपका आंसर क्या आएगा बेयर एक्ट में, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, दैट्स इट। अब आगे की बात, बट एक बात ये और कह रहा है, provided that in the case of stamp used under section 3 in a high court. अब ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं, इन जनरल नियम कौन बनाएगा, इन जनरल अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बनाएगा। लेकिन ये क्या कह रहा है, अगर स्टाम्प का जो यूज है धारा तीन के अंदर, वह हाई कोर्ट के अंदर स्टाम्प की बात चल रही है, तो मामला चेंज हो जाएगा। Such rules to be made with the concurrence of the chief justice of the such court. मतलब अगर हाई कोर्ट की बात आ गई तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की जगह क्या आ जाएगा? CJ, chief justice of high court. Yes और नो? तो दो बातें आपको याद रखनी है। अगर स्टाम्प्स को प्रदाय को लेकर, सप्लाई, नंबर, रिन्यूअल और कीपिंग को लेकर है मामला, तो in general appropriate government answer होगा। बट यही स्टाम्प की बात अगर हाई कोर्ट में हो रही है तो यहां पर रूल कौन बनाएगा? CJHC, chief justice of high court. That's it. देखो इतने सारे पेज छूटे हुए तभी तो कम पड़ गए पेज। आगे की बात करते हैं, सेक्शन नंबर 28 की बात करते हैं साथियों। धारा 28 क्या कह रहा है? स्टाम्पिंग डॉक्यूमेंट्स इनएडवर्टेंटली रिसीव्ड, अन इसको क्या कहते हैं? अनवधानता से ली, ले ली गई दस्तावेज का स्टाम्पित किया जाना। देखो सिंपल सी बात, एक लाइन में इसको समझा रहा हूं। अगर कोई डॉक्यूमेंट पे स्टाम्प होना चाहिए था बट वहां पे नो स्टाम्प है तो it will not be a valid, not valid. मतलब अगर स्टाम्प के द्वारा डॉक्यूमेंट आना चाहिए, अगर आपने स्टाम्प नहीं लगाया तो वैलिड होगा क्या? No, that will be not a valid document. तो हमेशा स्टाम्प होना मैंडेटरी है साथियों। सभी को क्लियर? यस और नो? देखो कितने अच्छे से प्यार से एक एक सेक्शन हो रहा है एक एक लाइन में, यही लर्न करके आपको कल जाना है। अब चलिए सेक्शन नंबर 29 की बात करते हैं, अमेंडेड डॉक्यूमेंट। अच्छा एक बात बताओ, अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट है उसमें छोटा मोटा आप अमेंडमेंट कर रहे हैं, कोई मिस्टेक को सुधार कर रहे हैं, तो क्या उस मिस्टेक को सुधारने के लिए अलग से स्टाम्प देना पड़ेगा? क्या आपको अलग से स्टाम्प पे करना पड़ेगा या जो आपने स्टाम्प दे दिया उससे काम चल जाएगा? There is no need to give a fresh stamp, yes और नो? कोई जरूरत नहीं है कि आप फ्रेश स्टाम्प वहां पर पे करें। आई मेरी बात समझ में? यस और नो? तो there is in order to merely to correct a mistake it shall not be necessary to impose a fresh stamp. तो अमेंडमेंट अमेंडमेंट करने के लिए स्टाम्प की जरूरत नहीं होती है। सेक्शन नंबर 30 में आइए, कैंसिलेशन ऑफ स्टाम्प्स। क्या स्टाम्प्स को कैंसिल भी किया जा सकता है? देखिए, in any proceeding in any court और ऑफिस, ठीक है, कोई भी कार्रवाई चल रही चाहे कोर्ट में ऑफिस में, the stamp shall be cancelled. अरे कहने का मतलब अगर स्टाम्प कैंसिल नहीं करोगे तो एक आदमी पहले क्या करते थे पता है, चिट्ठी आती थी घर पे, स्टाम्प पे अगर वो काटा नहीं है, सील कैसे लगाते हैं? देखो स्टाम्प को कैंसिल कैसे करते हैं साथियों, स्टाम्प को कैंसिल ऐसे करते हैं, जैसे ही आपका स्टाम्प है, राइट, इस स्टाम्प, माफ कीजिएगा, Please wait a minute. ये आपका स्टाम्प है साथियों, जैसे अगर इस स्टाम्प ऐसे ऐसे कर दिए जाती है, क्या है, इट इज कैंसिल्ड। तो स्टाम्प को कैंसिल करना बहुत जरूरी है, यस और नो? बिल्कुल, स्टाम्प को कैंसिल करना बहुत जरूरी है। अब देखो स्टाम्प को और कैसे कैंसिल कर सकते हैं, आपके सामने है। Mode of cancellation, such cancellation by punching out the figure head and the part removed by punching shall be burnt और अदरवाइज डिस्ट्रॉयड। अब ये कह रहा है मोड ऑफ कैंसिलेशन की बात कर रहा है कि कैसे आपका स्टाम्प कैंसिल होगा। ओके, कैसे स्टाम्प को कैंसिल किया जाएगा, तो उसका मोड है पहला पंचिंग आउट फिगर हेड। बिल्कुल फिगर हेड को आप पंचिंग कर दीजिए, शीर्ष चित्र को पंच करके, एंड द पार्ट जो रिमूव किया गया है पंचिंग के द्वारा उसे जला दिया जाए या उसको खत्म कर दिया जाए, डिस्ट्रॉयड, ताकि इसका रीयूज नहीं हो सके। बस इतनी सी बात है कि डॉक्यूमेंट का एक बार से ज्यादा बार यूज नहीं हो, इसलिए उसे पंच कर दीजिए या डिस्ट्रॉय कर दीजिए। फिर उसके बाद देखिए लास्ट चैप्टर आपका आता है सिक्स, चैप्टर नंबर सिक्स मिसलिनियस प्रकीर्ण कहते हैं इसको साथियों। इसमें दो धाराएं हैं, इकतीस और बत्तीस, दोनों को रिपील्ड कर दिया गया है। अब तैंतीस पे बात करते हैं। सेक्शन नंबर थर्टी थ्री क्या कहता है, admission in criminal case of documents for which proper fees has not been paid. ये आपका एक्सेप्शन है, बताइएगा किस सेक्शन का ये अपवाद के रूप में काम करता है। मैंने आपको अभी बताया था कि बिना स्टाम्प फीस के डॉक्यूमेंट को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, उस लाइन का ये अपवाद है। अगर क्रिमिनल केस है दोस्तों, अगर मामला क्रिमिनल केस का है और वहां पर प्रॉपर फीस पेड नहीं की गई है, तब क्या होगा? तब देखिए दो चीजें देखनी है। In the opinion of presiding जज necessary to prevent a failure of justice. अगर वहां पे क्रिमिनल केस में सिर्फ स्टाम्प को देखकर एंटरटेन नहीं किया तो हमारा नेचुरल जस्टिस ही खत्म हो जाएगा, उस व्यक्ति को न्याय ही नहीं मिल पाएगा। तो इस सिचुएशन में then it will be admitted. तब without stamp, without paying, without paying stamp duty, stamp, without paying stamp fees, इसको क्या कर लिया जाएगा, इट विल बी एडमिटेड। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर थर्टी फोर की। समझ में आया कि नहीं आया भाई? जहां पर न्याय विफल हो रहा है तब तो स्टाम्प स्टाम्प एक तरफ कर दो, मामला ही खत्म। क्रिमिनल केस में, सिविल में नहीं। सेल ऑफ स्टाम्प्स की बात, स्टाम्पों का विक्रय की बात कर लेते हैं। अगला सेक्शन क्या है, सेल ऑफ स्टाम्प। क्या स्टाम्प हर कोई बेच सकता है? नहीं, ओनली ऑथराइज्ड पर्सन। देखिए द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट इसके संबंध में रूल बनाता है कौन स्टाम्प को बेचेगा। दूसरी बात, पहला regulating the sale of stamp and the person by whom alone such sale is to be concluded. मतलब सेल को विक्रय को लेकर रूल बनाएगा कौन?
आपका अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। और कौन सा व्यक्ति इसको बेचेगा उसको लेकर रूल कौन बनाएगा? अपना अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। तो कुल मिला के अगर मैं बात करूं सेल ऑफ स्टाम्प की बात करें तो यहां पर रूल्स बनाने वाला अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है। और तीसरी बात, and the duties and remuneration of such person, जो स्टाम्प बेच रहा है उसकी ड्यूटी क्या होगी, उसका रेम्यूनरेशन क्या होगा, वह भी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट डिसाइड करता है। और जो ये सारे रूल्स, ये बात याद रख लीजिएगा, जितने भी Court Fees Act के अंदर रूल्स की बात करूंगा वो सारे के सारे शैल बी पब्लिश्ड होंगे कहां पर? इन द ऑफिशियल गैजेट में। ये बात हर जगह मैंने नहीं लिखा है, बट जहां पे भी रूल आ जाएगा that shall be published in the official gazette. इसी के एक और लाइन जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने लायक लाइन है, जल्दी देखिएगा। Any person appointed to sell stamps who disobey any rules made under this act, मतलब दिस सेक्शन, मतलब क्या हुआ, जो स्टाम्प को बेच रहा है साथियों, अगर वो डिसओबे करता है किसी भी नियम को लेकर, क्या कह रहा हूं, किसी भी नियम को लेकर अगर स्टाम्प बेचने वाला क्या करता है, डिसओबे करता है, तो क्या होगा? And any person not so appointed who sells और offers for sale any stamp. मतलब दो गलत बातें हो रही हैं। पहला तो स्टाम्प बेचने वाला डिसओबे कर रहा है, दूसरा कोई ऐसा पर्सन जिसको स्टाम्प बेचने के लिए अपॉइंट ही नहीं किया वो स्टाम्प को बेचे जा रहा है, तो इन दोनों के लिए पनिशमेंट मिलेगी। They shall be punishable with what? Imprisonment maximum six month. अधिकतम, मतलब स्टाम्प बहुत बड़ी चीज होती है, इसके साथ छेड़छाड़ करने वाला कारावास लेगा, अधिकतम छह महीने का इंप्रिजनमेंट होगा, या फिर उसको मैक्सिमम फाइन पांच सौ रुपए लगेगा, या फिर बोथ, दोनों के दोनों रहेंगे। तो अधिकतम छह महीना, अधिकतम पांच सौ, या फिर दोनों। अब चलते हैं अगले सेक्शन की बात करते हैं। सेक्शन तैंतीस क्या कहता है साथियों? पावर टू रेड्यूस और रेमिट फीस। अच्छा, स्टाम्प फीस को रेमिट करना या फिर कम करने का पावर किसके पास है? ओनली एंड ओनली प्यारा सा हमारा अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, दैट्स इट। तो पावर अगर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट चाहे तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट फीस को रेड्यूस कम कर सकता है या फिर उसका परिहार रेमिटेंस भी कर सकता है। आइए लास्ट सेक्शन की बात कर लेते हैं, section number 36, saving of fees to certain officers of high court. अब ये देखो एक बहुत पुराना एक्ट है तो पुरानी बातें कह रहा है। दो जनों पर यह एक्ट अप्लाई नहीं होगा, मतलब दो चैप्टर हैं। पहला देखो chapter number two and chapter number five of this act not applies. किन पर किन पर चैप्टर लागू नहीं होगा? दो राजा सरकार हैं हमारे। पहला जो हमारे फोर्ट विलियम के टाइम का, एट फोर्ट विलियम के जगह पर the commission payable to the accountant general of the high court at Fort William, उसके ऊपर ये लागू नहीं होगा। दूसरी बात, दूसरी fees which any officer of a high court is allowed to receive in addition to a fix salary. Fixed salary के अलावा की बात ये कर रहा है हाई कोर्ट के एम्प्लॉइज को लेकर, ऑफिसर्स को लेकर, तो fees which any officer of a high court is allowed to receive in addition to fix salary, salary के अलावा अगर ये कुछ रिसीव कर रहा है तो वहां पर भी दोस्तों ये चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर सिक्स लागू नहीं होगा। आप सभी को बता देना चाहता हूं। इसके अलावा फरवरी 22 से 28 तक है, 20% फ्री है, six month extension, linking code use करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। These are the achievements and आपका बैच स्टार्ट हो गया अठारह फरवरी से। स्पेशल क्लास में interactive class, polls, raise hand, never miss class, lecture notes, any time anywhere facilities है। प्लस में six twelve, eighteen, twenty four months के कोर्सेज, आइकॉनिक में सिक्स ट्वेल्व और आप सभी के ट्वेंटी फोर मंथ्स के कोर्सेज हैं। प्लस में live class, weekly test, unlimited access, structure courses. Iconic की बात करें तो personal guidance, study plan, test और एक्सपर्ट्स की गाइडलाइन भी प्रोवाइड की जाती है। अच्छा साथियों, एक और बात आप लोग सुनते जाइएगा, एक बात और मैं आपको लगे हाथ बता देता हूं। एक तो एग्जेम्पशन वाले सेक्शंस जरूर पढ़ के जाइएगा, एक ये पॉइंट देख लीजिए। एक सेक्शन नंबर टेन है साथियों आपका। हम्म, अगर मैं आप सभी को बोलूं कि section number ten, procedure where net profit और मार्केट वैल्यू रॉन्गली एस्टिमेटेड। मान लीजिए अगर नेट प्रॉफिट या मार्केट वैल्यू गलती से ज्यादा ले लिया, तो मान लीजिए दस लाख रुपए का था माल, उसका वैल्यूएशन कर लिया बीस लाख, तो आपने एक्स्ट्रा टेन लाख पर जो फीस दी है, एक्स्ट्रा टेन लाख पर जो कोर्ट फी आपने पे की है साथियों, उस कोर्ट फीस को आपको क्या किया जाएगा, refund. Getting my point, yes और नो? यही प्रोविजन को लेकर आपके तेरह, चौदह, पंद्रह इन सब प्रोविजंस में दिए गए हैं। तो आप सभी को मैं बताना चाहूंगा इसके संबंध में। पहले आइए इस सेक्शन पर, रिफंड। यस, सेक्शन नंबर तेरह, तीन सेक्शंस रिफंड को लेकर मैं बता रहा हूं। पहला है सेक्शन नंबर तेरह, ध्यान से सुनिएगा। Refund of fees paid on memorandum of appeal. इसका मतलब क्या हुआ, इफ एन अपील और a plaint which has been rejected by the lower court on any of the grounds mentioned in the code of civil procedure is ordered to be received. कहने का मतलब, मान लीजिए लोअर कोर्ट ने आपने आ, कोई मेमोरेंडम ऑफ अपील किया था, बट लोअर कोर्ट ने उसको रिजेक्ट कर दिया था, बाद में जाके उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है और माना जाता है कि आप सही है, तो आपकी जो फीस पे की गई है अपील पर उसको रिफंड कर दी जाएगी। मतलब दो जगह अपील, दो जगह फीस नहीं देंगे। एक तो आपने ओरिजिनली सूट फाइल किया तब आपने स्टाम्प स्टाम्प फीस दिया, अब आप अपील कर रहे हैं तो अपील के टाइम भी स्टाम्प फीस दे रहे हैं, तो डबल फीस आपको नहीं लगने देंगे। जो आपका अपील वाला फीस है, जब आप सही पाए जाते हैं तो अपील वाला जो स्टाम्प ड्यूटी लगी है आपकी स्टाम्प फीस, उसको रिफंड कर दिया जाएगा। दूसरी सेक्शन 14 की बात ध्यान से सुनिएगा, refund of fees on application for review of judgment. अब मान लीजिए रिव्यू ऑफ जजमेंट की बात के लिए आपने फीस दिया, बाद में पता चलता है यस यू आर राइट, आपका डिसीजन सही था, आपने जो रिव्यू के लिए अप्लाई किया यू आर राइट, तो अगर आप यू आर राइट तो आपको फीस उसकी भी रिफंड हो जाएगी। हाँ, ये भी होता है कि जो रिव्यू के लिए आपको अप्लाई करना है वो कंसर्न टाइम ड्यूरेशन के अंदर ही अप्लाई करना पड़ता है, लेकिन किसी वजह से आपने उस टाइम पीरियड के दौरान रिव्यू के लिए अप्लाई नहीं किया, डिले हो गया, तो अगर वहां पे सफिशिएंट कॉज पाया जाता है कि हाँ इस कारण की वजह से डिले हुआ, तो बिल्कुल वहां पर भी कोर्ट कंसीडर करेगी। जैसे आपने सेक्शन 5 ऑफ लिमिटेशन एक्ट देखा है, सफिशिएंट कॉज शो कर दीजिए, तब भी आपको फीस रिफंड हो जाएगी जो रिव्यू के टाइम पर लगी है। आगे की बात, रिफंड वेयर कोर्ट रिवर्सेस और modifies its former decision on ground of mistake. मान लीजिए कोर्ट ने कोई, हाँ 30 दिन के अंदर है, वेरी गुड। अब ध्यान सुनिएगा, अगर कोई कोर्ट ने मिस्टेक कर दी जिसकी वजह से कोई गलत डिसीजन वगैरह आ गए थे, अब कोर्ट उसको सुधार रहा है, तो उस सिचुएशन में भी आपको कोर्ट फी रिफंड हो जाती है। सेक्शन आपका रिपील्ड हो गया। अब देखिए 17 याद रख लीजिएगा, मल्टी, हाँ मल्टीफेरियस सूट्स, बाहुल्यपूर्ण वाद से संबंधित है। इसका मतलब क्या हुआ, where a suit embraces two or more distinct subjects, जब कोई सूट के अंदर दो या दो से ज्यादा सब्जेक्ट होते हैं, द प्लेंट और मेमोरेंडम ऑफ अपील, एक प्लेंट की बात चल रही है, दूसरा मेमोरेंडम ऑफ अपील की बात चल रही है, shall be chargeable with the aggregate amount of the fees. मेरी बात को ध्यान से समझिए मैं क्या कह रहा हूं। मेरी बात यह है कि अगर कोई दो या दो से ज्यादा डिस्टिंक्ट सब्जेक्ट हैं आपके, मान लीजिए आप कोर्ट सूट फाइल कर रहे हैं बट आपके विषय चार हैं, तो क्या चार सब्जेक्ट के लिए आप चार बार अलग अलग सूट फाइल करेंगे? नो, आप चारों मैटर के लिए एक सूट फाइल करेंगे और चारों की वैल्यू जुड़ जाएगी। मान लीजिए पहला मामला 1 लाख का था, दूसरा मामला 2 लाख का था, तीसरा मामला 5 लाख का था और चौथा वाला 10 लाख का मामला था। तो टोटल एग्रीगेट सम क्या लिख रहा हूं, एग्रीगेट सम कर दीजिए, 1 लाख प्लस 2 लाख 3 लाख हो गए, प्लस 5 8 लाख प्लस 10 18 लाख, 18 लाख रुपए का आपका वैल्यू हो गया। इस पर आपको कोर्ट फी लगेगी और आपको एक ही सूट फाइल करना है। इसे कहते हैं बाहुल्यपूर्ण वाद, ठीक है। आप अलग अलग सूट फाइल नहीं कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। आई होप आप सभी को ये लेक्चर पसंद आया होगा एंड सबको समझ में भी आया होगा। कुछ दो चार सेक्शन से आप लोग जरूर उसको ऑब्जर्व कर लीजिएगा। एक तो एग्जाम्पशन की लिस्ट है, सिर्फ लिस्ट का कीवर्ड बना लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग एक नए टॉपिक के साथ और एक नए सेक्शंस के साथ। आई होप आपकी आज जो स्पेशल क्लास होगी बहुत ज्यादा लेट हो गया है दोस्तों, तो हम लोग उसको मॉर्निंग में शेड्यूल कर देते हैं, राइट। अच्छा, कोर्ट फी एक्ट के क्वेश्चन भी करने के आप लोग को, if you want to do court fee questions, तो एक काम करते हैं, कल है ना सुबह 11 बजे, कल 11 ओ क्लॉक यूट्यूब पर ही 30 टू 45 मिनट्स का फटाफट रैपिड तरीके से एमसीक्यू लेके आने वाला हूं कोर्ट फी एक्ट का। ये एक स्मॉल एफर्ट था मेरी तरफ से, थोड़ी बहुत फाइलें भी मेरी इधर उधर हो गई जिसकी वजह से आ, मैं प्रॉपर शायद आज 100% फाइल्स कंटेंट को लेकर नहीं दे पाया हूँगा, बट कोशिश मेरी ये रही कि मैं आपको पूरा बता सकूं। सेक्शन सेवन का चार्ट मैं आपको भेज दूंगा, राइट, या एक स्टूडेंट को बोल दूंगा जिनको प्लस में पढ़ाया है वो भेज देंगे अभी ग्रुप में। सो डियर स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। आई होप मेरी क्लास आप सभी को पसंद आई होगी। आपका साथ ऐसे बना रहे, और भी सेक्शंस और भी चैप्टर्स और भी कानून को हम लेके पढ़ते रहेंगे। सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। मिलते हैं बहुत जल्द कल सुबह ग्यारह बजे, right. Thank you so much. सभी को मेरी तरफ से जय हिंद एंड जय भारत। अपना ध्यान रखिएगा। Thank you, bye bye, take care.